हेलो सो गाइस, पेलकम टू माई यूटूब चैनल, तो चलिए गाइस, आज हम इस वीडियो में बात करने बाले CPVC फिटिंग के बारे में, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने इस वीडियो के सामने में 2 इंची का CPVC यूनियन लेके आया हुआ है, और आपको इस 2 इंची के CPVC यूनियन में 2 इंची के UPVC पाइप को लगाने की बहुत ही सिंपल सी ट्रीक है, जो कि आप बिना प्लंबर की मदद से ही, अपने घर पे ही अपने आतों से इस वर्क को कर सकते हैं, सिंपल ही क्या करना होगा, कि आपको किसी भी हाड़वेर सोप पे चले जाना है, जो इंची के हमने CPVC पाइप को और 2 इंची के UPVC पाइप को भी लिया हुआ है, इन 2 इंची के पाइप की जॉइंट्स को ले लेना है, और साथ में हमने UPVC दो इंची फिटिंग बनाने के लिए 2 इंची का MTA ब्रास को भी लिया हुआ, UPVC के 2 इंची MTA ब्रास को ले लेना ह और साथ में हमने 2x2 के CPVC FTA brass को भी लिया हुआ है साथ में simply आपको tape plan tape और solvents को ले लेना है So guys जैसे कि हम ये 2 inch के CPVC union में 2 inch के UPVC pipe को लगाना चाहते हैं तो पहले आपको 2 inch के CPVC pipe को 2 inch के union में लगा देना है Simply जो हमने 2x2 का FTA brass लिया हुआ CPVC का इसमें इस तरह से इसे लगा देना है So guys देख सकते हैं जैसे कि अब हम इसमें 2 inch के UPVC MTA brass को FTA brass में लगाने वाले जो कि CPVC की FTA brass में UPVC का MTA brass आसानी से लग जाता है Simply आप जब भी इस MTA brass को FTA brass में लगा रहे उस तरह से लपेट देना है अच्छी तरह से और इसे इसमें लगा देना है So guys देख सकते हैं CPVC के 2 inch union में 2 inch के UPVC pipe को लगाने की यह बहुत ही simple सी trick है जो कि आप अपनी site पर इस trick को यूज करके अपने work को पूरा कर सकते हैं So guys जब भी आप इस fitting को इस trick को यूज करें टेप लॉन टेप और solvents का ज़रूर यूज करें ताकि future में लिकेज जैसी problem कभी ना बने So guys उमीदें आपको वीडियो पसंद आया हो तो like and subscribe करें मिलते हैं guys next video में इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल पर जरूर विजिट करें